नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel web series timing पर। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को नेटफ्लिक्स की original Spanish series Sky Rojo के सीज़न वन की बेसिक स्टोरी, उसकी कास्टिंग और सीरीज़ में दिखाए गए Hot scenes के एग्जैक्ट Timing के बारे में बात करने वाला हूँ। तो सीरीज़ में हमें देखने को मिलते हैं टोटल आठ एपिसोड्स, जिनकी एवरेज लेंथ 25 मिनट से लेकर 30 मिनट की है। सीरीज़ को ओवरऑल आईएमडीबी रेटिंग मिली है 6.6 आउट ऑफ 10 की एंड सीरीज़ बिलोंग करते हैं क्राइम ड्रामा जोनर को। जिन क्रिएटर्स ने मनी हाइस्ट को बनाया है उन्होंने ही इस सीरीज़ को भी क्रिएट किया है। अब सीरीज़ की बेसिक स्टोरी की बात करूँ तो हमें दिखाया गया है कि रोमियो नाम का एक आदमी प्रोस्टिट्यूट्स के क्लब का मालिक होता है, जिसे एक दिन वहाँ के तीन प्रोस्टिट्यूट्स जख्मी करके क्लब से भाग जाती हैं। तो उन्हें पकड़ने के लिए रोमियो अपने दो खास बंदी को उनके पीछे लगा देता है। तो आखिर में वह पकड़ी जाती है या नहीं, या फिर कहानी में कोई और ही ट्विस्ट आपको देखने को मिलेगा, यह सब जानने के लिए आपको सीरीज़ देखनी पड़ेगी, जो कि आपको नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पर इंग्लिश के साथ हिंदी में भी देखने को मिल जाएगी। जैसा कि मैंने पहले बताया, यह शो स्पेनिश है, इसीलिए उसमें काम करने वाले सारे एक्टर्स भी स्पेनिश हैं। तो अगर उनके नाम प्रोनाउंस करते समय मुझसे कोई गलती हो जाए तो प्लीज़ यार माफ़ कर देना। और साथ ही में जैसा कि आप जानते हो कि हॉलीवुड की सीरीज़ में किसिंग या बॉडी रिवीलिंग आउटफिट टाइप के सीन्स होना आम बात होती है, तो वैसे तो मैं सारे सीन्स की Timing की डिटेल्स दे दूंगा, पर बाई चांस कुछ मिस हो जाए तो कमेंट में बता दीजिएगा। तो अब Hot scenes की Timing की बात करने से पहले सीरीज़ की मेन कास्टिंग की बात करें तो हमें देखने को मिलती है Veronica Sanchez as Coral, Lali Esposito as Wendy, Yany Prado as China, Miguel Angel as Moises, Enrique as Christian, Asier as Romeo. तो सीज़न का पहला हॉट सीन हमें देखने को मिलता है एपिसोड वन में, जो कि एक क्लाइंट के कहने पर वेरोनिका सांचेज का लाली एस्पोसितो के साथ पैशनेट लेस्बियन लिपलॉक के साथ ही में उसी बंदे का यानी प्राडो के साथ एक इंटीमेट सीन होता है। इसके बाद एपिसोड दो में हमें एक पूछताछ वाले सीन के दौरान क्लब में रही अलग अलग लड़कियों का स्ट्रिपटीज टाइप का सीन देखने को मिलता है, जो आप स्क्रीन पर देख सकते हो। एपिसोड दो में हमें तीनों एक्ट्रेसेस का बेड पर लेटे हुए hot body revealing outfit type का सीन देखने को मिलता है। इसके बाद एपिसोड तीन में हमें रोमियो का लाली एस्पोसितो के साथ एक इंटीमेट मोमेंट देखने को मिल जाता है, जिसके कुछ देर बाद वेरोनिका सांचेज का एक स्ट्रिपटीज के बाद हॉट आउटफिट में लुभाने वाला डांस प्लस कार के अंदर हॉट ड्रेस चेंजिंग टाइप का सीन देखने को मिलता है। इसके बाद एपिसोड तीन में हमें वेरोनिका सांचेज का मिगेल एंजल के साथ कार के अंदर पैशनेट लिपलॉक के साथ जबरदस्त लव मेकिंग सीन देखने को मिलता है। एपिसोड तीन में हमें Veronica Sanchez and Lali Esposito का एक स्ट्रिप टीज करते हुए हॉट बॉडी रिवीलिंग आउटफिट में आने वाला सीन होता है, जो आप स्क्रीन पर देख सकते हो। इसके बाद वापस एपिसोड तीन में हमें यानी प्राडो का एक क्लाइंट के साथ passionate love making, body revealing outfit में डांसिंग एंड लिपलॉक टाइप के सीन्स देखने को मिलते हैं। वापस यानी प्राडो का उसी बंदे के साथ अगेन एक इंटेंस लव मेकिंग टाइप का सीन देखने को मिलता है, जिसकी कुछ झलक आप स्क्रीन पर देख सकते हो। इसके बाद एपिसोड चार की दो अलग अलग Timing पर हमें तीनों एक्ट्रेसेस का हॉट बॉडी रिवीलिंग आउटफिट में स्विमिंग पूल के अंदर हॉट अवतार देखने को मिलता है, जिसकी एग्जैक्ट Timing डिटेल्स एंड कुछ झलक आप स्क्रीन पर देख सकते हो।
इसके बाद एपिसोड चार में हमें लाली एस्पोसितो का एक फ्लैशबैक टाइप के सीन में लेस्बियन लिपलॉक टाइप का सीन देखने को मिलता है। एपिसोड पाँच की शुरुआत में हमें Yany Prado का अलग अलग क्लाइंट के साथ इंटीमेट सीन्स देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद एपिसोड पाँच में ही हमें लाली एस्पोसितो का सेक्सी बॉडी रिवीलिंग आउटफिट में हॉट पोल डांस देखने को मिलता है, जिसकी कुछ झलक आप स्क्रीन पर देख सकते हो। इसके बाद एपिसोड पाँच में हमें Veronica सांचेज का मिगेल एंजल के साथ एक पैशनेट लिपलॉक सीन देखने को मिलता है। इसके बाद एपिसोड सिक्स में हमें तीनों ही एक्ट्रेसेस का हॉट शावर सीन प्लस तीनों एक्ट्रेसेस हमें हॉट बॉडी रिवीलिंग आउटफिट में नजर आती है, जिसकी कुछ झलक आप स्क्रीन पर देख सकते हो। एपिसोड सिक्स में हमें Yany Prado एंड LaliEsposito का एक इंटीमेट सीन देखने को मिल जाता है। इसके बाद एपिसोड सिक्स में हमें रोमियो का अलग अलग लड़कियों के साथ पैशनेट लव मेकिंग टाइप का सीन दिखाया गया है। इन लड़कियों में Yany Prado और लाली एस्पोसितो भी शामिल होती है। वैसे इस वाले सीन की झलक मैंने नहीं डाली तो आप समझ जाना कि यह किस टाइप का सीन होगा। इसके बाद एपिसोड सेवन में हमें क्लब के अंदर से अलग अलग लड़कियों के hot body revealing outfit plus दूसरे इंटीमेट मोमेंट्स देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद एपिसोड सेवन में हमें Veronica Sanchez का दूसरे बंदों के हाथों स्ट्रिप्टीज टाइप का सीन देखने को मिलता है, जिसकी कुछ झलक आप स्क्रीन पर देख सकते हो। एपिसोड आठ के अंदर हमें Veronica Sanchez का मिगेल एंजल के साथ पैशनेट लिपलॉक सीन देखने को मिल जाता है।